हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आप में से बहुत सारे लोग रेगुलर बेसिस पे क्वेश्चन पूछते रहते हैं कि सर हम कैसे एक ज़बरदस्त स्टॉक का सिलेक्शन करें जो कि हमें मार्केट से आउट परफॉर्म करते हुए दिखे। यानी कहने का मतलब यह है कि कैसे हम एक बेहतरीन स्टॉक का सिलेक्शन करें जो कि हमें निफ्टी से बेहतर परफॉर्म करके दे। तो ऐसे में आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा और थोड़ा सा आपको रिसर्च भी करना पड़ेगा, क्योंकि ऐसा स्टॉक का सिलेक्शन आसान नहीं है जो कि आपको निफ्टी से बेहतर परफॉर्म करके दे। और कोई भी एक स्टॉक आपको हमेशा निफ्टी से बेहतर परफॉर्मेंस नहीं दिखा सकता। टाइम टू टाइम आपको स्टॉक स्विच करना पड़ेगा, तब जाके आप स्टॉक्स फाइंड कर सकते हैं जो कि आपको हमेशा निफ्टी से बेहतर परफॉर्मेंस करते हुए देखने को मिलेगा। तो आज के वीडियो में हम यही चीज़ आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे आप स्टॉक्स फाइंड कर सकते हैं जो कि आपको निफ्टी से बेहतर परफॉर्मेंस करके दिखाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और इसको हम डिटेल से समझते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम कुछ पॉइंट के ऊपर फोकस करेंगे और सबसे पहले जो पॉइंट के ऊपर हम फोकस करने जा रहे हैं ये हम देख रहे हैं कि हमें कौन से स्टॉक्स को अवॉइड करना है। सबसे पहले वो हमें आना चाहिए कि हमें कौन-कौन से स्टॉक्स से दूर रहना है, तब जाके हम इसके बाद देखेंगे कि हमें कौन से स्टॉक्स का सिलेक्शन करना, कौन से स्टॉक्स को सिलेक्ट करना है। तो कौन-कौन से स्टॉक्स को अवॉइड करना, चलिए उसको यहाँ पे हम समझ लेते हैं। सबसे पहले अगर आपका निफ्टी ऊपर जा रहा है लेकिन जो स्टॉक्स आपने सेलेक्ट किया है वो आपका क्या हो रहा, वो भी ऊपर जा रहा लेकिन बहुत स्लो रेट से ऊपर जा रहा है, यानी जिस रेट से निफ्टी ऊपर जा रहा उस रेट से वो स्टॉक्स अगर आपका ऊपर नहीं जा रहा तो वैसे स्टॉक्स क्या करना, वैसे स्टॉक्स को आपको अवॉइड करना। ऐसे स्टॉक्स आपका कभी भी निफ्टी से आउट परफॉर्म करता हुआ नहीं दिखेगा, निफ्टी से बेहतरीन परफॉर्मेंस आपको नहीं दिखा सकता है। उसके बाद अगर निफ्टी नीचे जा रहा है लेकिन जो स्टॉक्स आपने सेलेक्ट किया वो उससे और तेजी से नीचे जा रहा है, मतलब निफ्टी आपका नीचे गिर रहा लेकिन जो स्टॉक्स आपने पिक किया है वो और भी तेजी से नीचे जा रहा है, तो वैसे स्टॉक्स को भी हमें क्या करना, अवॉइड करना। ऐसे स्टॉक्स को भी हमें पिक नहीं करना, ये सारा स्टॉक्स आपको बेहतरीन परफॉर्मेंस नहीं दिखा सकता है। तीसरा, अगर निफ्टी ऊपर जा रहा लेकिन स्टॉक्स आपका उस रेट से ऊपर नहीं जा रहा या फिर वो क्या हो रहा, वो आपका नीचे साइड की तरफ जा रहा है, मार्केट ऊपर जा रहा, स्टॉक्स ऊपर भी जा रहा है लेकिन उस रेट से ऊपर नहीं जा रहा या फिर नीचे जा रहा, तो मार्केट जितना परफॉर्मेंस नहीं दिखा रहा तो वैसे स्टॉक को भी क्या करेंगे हम, अवॉइड करने की कोशिश करेंगे, ठीक है।
ये तीन पॉइंट यहाँ पे आपको ध्यान रखना। अगर कोई स्टॉक्स इन तीन क्राइटेरिया को सेटिस्फाई कर रहा है तो वो स्टॉक क्या करेंगे, उस स्टॉक को यहाँ पे हम अवॉइड कैटेगरी में डालेंगे, उसको यहाँ पे हम अवॉइड करेंगे, उसमें हम गलती से भी इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे अगर आप निफ्टी से ज़्यादा रिटर्न चाहते हैं तो। ठीक है, ये पॉइंट क्लियर हो गया। अब आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा तो हम किस स्टॉक्स को पिक करेंगे जो कि हमें निफ्टी से बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखाएगा। चलिए उसी के ऊपर यहाँ पे हम बात करते हैं। तो यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि कौन से स्टॉक्स को हमें पिक करना। सबसे पहले how to find stocks that will outperform the market, that means to outperform the Nifty. सबसे पहला पॉइंट क्या है, अगर निफ्टी आपका अपसाइड की तरफ जा रहा है, ठीक है, निफ्टी का मोमेंटम कैसा है, अपसाइड मोमेंटम है, लेकिन जो स्टॉक्स आपने सेलेक्ट किया है वो आपको फास्टर रेट से ऊपर जा रहा है, यानी निफ्टी जिस रेट से ऊपर जा रहा है उससे तेजी से वो स्टॉक्स ऊपर जा रहा है। अगर इस क्राइटेरिया को कोई भी स्टॉक्स फुलफिल कर रहा है तो उस स्टॉक को हम क्या करेंगे, यहाँ पे पिक करेंगे। ठीक है, दूसरा, अगर मार्केट आपका नीचे जा रहा, अगर निफ्टी आपका नीचे जा रहा है, ठीक है, लेकिन स्टॉक्स आपका नीचे जा रहा है बहुत स्लो रेट से, जिस रेट से निफ्टी नीचे जा रहा है उस रेट से स्टॉक्स नीचे नहीं जाना चाहिए, उससे स्लो नीचे जाना चाहिए, या फिर स्टॉक्स आपका अपसाइड की तरफ जाना चाहिए। अगर ये दो क्राइटेरिया को कोई भी स्टॉक सेटिस्फाई कर रहा है तो स्टॉक को यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम पिक करेंगे। एक और चीज़ आपको देखना होगा कि अगर आपका मार्केट रेंज बाउंड है, बहुत टाइम मार्केट आपका रेंज बाउंड भी रहता है, तो ऐसे में क्या करना है कि मार्केट आपका रेंज बाउंड है लेकिन स्टॉक्स क्या होना चाहिए, स्लाइटली आपका अपसाइड मोमेंटम में होना चाहिए, या नहीं तो स्टॉक्स भी आपका रेंज बाउंड होना चाहिए, निफ्टी से नीचे नहीं जाना चाहिए। तो वैसे स्टॉक्स को भी यहाँ पे हम क्या करेंगे, पिक करेंगे। तीसरा पॉइंट आप ये भी देख सकते हैं, रेंज बाउंड मार्केट है तो उस रेंज बाउंड मार्केट में आइदर ये भी रेंज बाउंड रहे या फिर निफ्टी से बेहतरीन परफॉर्म करे या फिर इसका मोमेंटम अपसाइड की तरफ होना चाहिए, वैसे स्टॉक्स को भी पिक करेंगे। तो यहाँ पे भी आपको तीन पॉइंट ध्यान रखना है, ये तीन पॉइंट को जो भी स्टॉक सेटिस्फाई करेगा उसको हम पिक करेंगे। तो अब यहाँ पे बिग क्वेश्चन उठता है कि हम ये सारे स्टॉक्स फाइंड कैसे करेंगे जो कि हमें निफ्टी से बेहतरीन परफॉर्म करता हुआ दिखेगा, जो क्राइटेरिया हमने बताया उसको कैसे सेटिस्फाई कर सकते हैं। आप चाहो तो मैनुअली फाइंड कर सकते हो, लेकिन मैनुअली फाइंड करना डिफिकल्ट है। तो चार्ट पे आप इसको कैसे इंडिकेटर की मदद से फाइंड कर सकते हो, चलिए चार्ट पे चलते हैं और उसको डिटेल से समझते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आते हैं और सबसे पहले यहाँ पे हम रिलायंस के डेली चार्ट पे आ गए हैं। अब यहाँ पे लोगों के मन में डाउट होता है कि हम यहाँ पे टाइम फ्रेम कौन सा इस्तेमाल कर रहे हैं, तो इसके पीछे का हमारा पर्पस क्या है, इसका जो इस्तेमाल हम कर सकते हैं वो किस में कर सकते हैं, SWING TRADING में कर सकते हैं। ठीक है, इंट्राडे ट्रेडिंग में आप इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि इंट्राडे के लेवल के बेसिस पे ये हमें ज़्यादा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं कर पाएगा और इसका एक्यूरेसी बहुत कम हो जाएगा, इसलिए इसका इस्तेमाल हम इंट्राडे में करेंगे नहीं। इसका इस्तेमाल अगर आपको ट्रेडिंग में करना है तो आप यहाँ पे SWING TRADING में कर सकते हैं, या नहीं तो अगर आप वीकली एक्सपायरी के बेसिस पे ट्रेड करते हैं तो वहाँ पे भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा, इसका इस्तेमाल आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट में भी कर सकते हैं। दो पर्पस के लिए, इन्वेस्टमेंट के लिए कर सकते हैं, चाहे वो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट हो या फिर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट हो, या फिर आप ट्रेडिंग में इस्तेमाल करना है तो SWING TRADING या फिर एक्सपायरी टू एक्सपायरी ट्रेड अगर आप ऑप्शंस या फ्यूचर में करते हैं तो वहाँ पे भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दो पर्पस के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं और दोनों के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, वन डे का टाइम फ्रेम लेना पड़ेगा या फिर इससे एबव, इससे नीचे अगर आप जाएंगे तो करने को तो कर सकते हैं, लेकिन एक्यूरेसी लेवल बहुत कम हो जाएगा। उसके लिए आपको खुद से रिसर्च करना पड़ेगा, क्योंकि मैं जब नीचे के टाइम फ्रेम में गया तो मुझे एक्यूरेसी उतना नहीं मिला जितना मुझे चाहिए था, इसलिए उसको हमने अवॉइड कर दिया। आप यहाँ पे खुद से रिसर्च कर सकते हो, अगर आपको सही लगता है तो आप इससे नीचे के टाइम फ्रेम में आवरली थर्टी मिनट फिफ्टीन मिनट में भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको रिसर्च करना पड़ेगा। तो यहाँ पे अब हम कैसे कर सकते हैं, अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने क्या किया, यहाँ पे हमने कुछ इंडिकेटर को इस्तेमाल किया। सबसे पहले आपको यहाँ पे दिख रहा होगा आरएसआई, ठीक है। आरएसआई में भी यहाँ पे हमने क्या लिया, ईएमए यानी एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, यानी यहाँ पे हमने दो इंडिकेटर का इस्तेमाल किया। आरएसआई क्या हो गया आपका, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स हो गया। यानी यहाँ पे हमें रिलेटिव स्ट्रेंथ किसके कंपेरिजन में फाइंड करें, हमेशा जो हमारा बेंचमार्क रहेगा वो क्या रहेगा, इंडेक्स यानी निफ्टी बेंचमार्क रहेगा, और निफ्टी के कंपेरिजन में यहाँ पे हम रिलेटिव स्ट्रेंथ फाइंड करेंगे स्टॉक्स का, और ये जो है ये आपका मूविंग एवरेज है। तो यहाँ पे हम कैसे फाइंड करेंगे कि कोई भी पर्टिकुलर स्टॉक्स निफ्टी से बेहतर परफॉर्म कर रहा है, उसके लिए आपको यहाँ पे दो लाइन देखने को मिलेगा, आपको व्हाइट लाइन और येलो लाइन। इसको आप कैसे ऐड करेंगे Zerodha के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म वो मैं आपको बता दूंगा, और सिमिलरली आप चाहो तो आप स्टॉक Angel Broking में भी ऐड कर सकते हो। तो ये आपको लगभग ऑलमोस्ट सारे ब्रोकरेज फर्म के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में अवेलेबल हो जाएगा। तो इसको हमें देखेंगे कैसे, यहाँ पे हम 2022 से स्टार्ट कर सकते हैं, देख सकते हैं 2022 से। तो यहाँ पे आपको येलो लाइन दिख रहा होगा, जब व्हाइट लाइन आपका येलो लाइन को क्रॉस करके ऊपर जाता है, ठीक है, यहाँ पे भी हम अपना पेन का कलर व्हाइट कर लेते हैं, ठीक है। जब व्हाइट लाइन आपको देख सकते हैं येलो को क्रॉस करके ऊपर जाता है तो क्या होता है, वो निफ्टी से आपका बेहतरीन परफॉर्म दिखाता है, निफ्टी से आउट परफॉर्म करता है, निफ्टी से ज़्यादा तेजी से वो ऊपर जाएगा। अगर निफ्टी गिरता भी है तो वो काफ़ी स्लो नीचे गिरेगा। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये क्या हुआ, येलो लाइन को ब्रेक करके ऊपर निकला, किस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे। उसके बाद देखिए पूरा का पूरा ऊपर ही रहा और मार्केट यहाँ पे आपका अपसाइड मूव दिखाया। अब निफ्टी का डायरेक्शन कुछ भी हो, कई बार क्या हो सकता है निफ्टी का डायरेक्शन आपका नीचे साइड का भी रहा, फिर भी ये सारा स्टॉक्स आपको अपसाइड मोमेंटम दिखाएगा। यानी इसमें हमें इतना स्ट्रेंथ देखने को मिलता है कि वो इंडेक्स को बीट कर सकता है। इंडेक्स अगर कम तेजी से ऊपर जा रहा फिर भी ये ऊपर तेजी से जाएगा, अगर इंडेक्स नीचे भी जा रहा फिर भी आपका एक रेंज पकड़ लेगा, या नहीं तो अपसाइड मोमेंटम ही दिखाएगा। अगर नीचे भी जाएगा तो बहुत कम रेट से नीचे जाएगा। आपने यहाँ पे देख लिया। उसके बाद देखिए यहाँ पे ये क्या हुआ, सेम स्टॉक्स आपका यहाँ पे निफ्टी से अंडर परफॉर्म कर रहा है, यानी इस रेशियो में, इस सेक्शन में आपको क्या देखने को मिला, इस सेक्शन में देखने को मिल रहा है कि ये पार्टिकुलर स्टॉक जो हमारा रिलायंस इंडस्ट्री है उससे बेहतरीन परफॉर्मेंस हमें कौन दे रहा है, उससे बेहतरीन परफॉर्मेंस हमें निफ्टी दे रहा है। मतलब इसके बेसिस पे आप ये भी फाइंड कर सकते हैं कि कब हमें स्टॉक्स में ट्रेड करना और कब हमें इंडेक्स में ट्रेड करना। अगर आप रिलायंस में ही ट्रेड करना चाहते हैं तो इस पार्टिकुलर पोर्शन में क्या करेंगे, आप चाहो तो रिलायंस में सेल कर सकते हो या नहीं तो आप रिलायंस छोड़ के इंडेक्स में बाइंग करना प्रेफर कर सकते हो, क्योंकि रिलायंस के कंपेरिजन में स्टॉक्स आपको ज़्यादा बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखा सकता है। तो यहाँ पे देखिए जब ये येलो लाइन को ब्रेक करके नीचे गया, उसके बाद देखिए प्राइस आपका यहाँ से भी नीचे गया है। उसके बाद जब भी ये आपका प्राइस ऊपर निकला देख सकते हैं, इसके बाद आपका थोड़ा बहुत अपसाइड मोमेंटम दिखाया भी। यहाँ पे देखिए इसके बाद ऊपर नीचे ऊपर नीचे करते रहा, इसके बेसिस पे आप चाहो तो काम कर सकते हो। अब यहाँ पे देखिए जब इसका अपसाइड मोमेंटम आता है, यहाँ पे ये ऊपर निकला और ये इस प्राइस पे लगभग आपका क्या हुआ, निफ्टी से बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखाना स्टार्ट कर दिया। उसके बाद देखिए ये प्राइस आपका ऑल द वे कहाँ था, 2200 से ऑल द वे आपका 2800 तक गया था और इस पीरियड में लगभग आपका इतना पॉइंट छोड़ दीजिए, पूरे टाइम ये क्या था, येलो लाइन से ऊपर था, मतलब निफ्टी से ये बेहतरीन परफॉर्मेंस कर रहा था, वो भी निफ्टी 50 का दिग्गज कंपनी रिलायंस। तो इस तरीके से आप ये सारा स्टॉक्स फाइंड कर सकते हैं। अब इसके बेसिस पे आप ट्रेड कैसे ले सकते हैं, जैसे ये इसको ब्रेक करके ऊपर निकला, इस पॉइंट पे हमने मार्क कर लिया, इस पॉइंट पे हम क्या कर सकते हैं, ये पॉइंट हमारा एंट्री पॉइंट बन जाएगा। उसके बाद जो भी आपका टेक्निकल चार्ट के बेसिस पे लोएस्ट पॉइंट होगा उसको हम यहाँ पे एज ए स्टॉप लॉस रख लेंगे। अगर आप SWING TRADING करते हैं तो इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप अपने हिसाब से स्टॉप लॉस डाल ही सकते हैं। उसके बाद प्राइस आपका ऊपर की तरफ गया, उसके बाद जैसे ही आपका नीचे गिरना स्टार्ट हो गया, क्या करेंगे, यहाँ पे नीचे गिरना स्टार्ट हो गया, यहाँ पे हम अपना एग्जिट कर सकते हैं। ऐसे ही आप यहाँ पे एंट्री और एग्जिट पॉइंट अपना फाइंड कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ निकला, इसको मैं क्लियर कर देता हूँ। देखिए यहाँ प्राइस आपका अप साइड की तरफ निकला, इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे हम अपना क्या करेंगे, 2250 करीब हम अपना क्या कर लेंगे, एंट्री पॉइंट बना लेंगे। उसके बाद फिर इससे नीचे जो भी लोएस्ट पॉइंट रहेगा थोड़ा सा नीचे, यही था हमारा, यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपना स्टॉप लॉस डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे नीचे आया, मतलब इस पर्टिकुलर लेवल पे नीचे आया, यहाँ पे हम चाहो तो अपना प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं। इस तरीके से आप इसके बेसिस पे आप SWING TRADING और इन्वेस्टमेंट के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे कब इन्वेस्टमेंट करना आपको, जब इसके ऊपर है तब आपको इन्वेस्टमेंट करना प्रेफर करनी है, जब इसको ब्रेक करके ऊपर निकले तब आपको यहाँ पे इन्वेस्टमेंट प्रेफर करना है, और जब इसको ब्रेक करके नीचे आए तो यहाँ से आपको निकल जाना, फिर आपको वैसा स्टॉक्स खोजना है जहाँ पे हमें क्या देखने को मिले, ये ऊपर साइड की तरफ देखने को मिले। तो आप जो भी स्टॉक्स अपने वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं उसको आप एक बार देख सकते हैं, क्योंकि ये आपको ऑटोमेटिक इसके लिए स्कैनर नहीं मिल पाएगा, इसको आपको मैनुअली ही फाइंड करना पड़ेगा। उसके बाद मैं यहाँ पे आपको एक और एग्जांपल बताना चाहूँगा। यहाँ पे हमने बैंकिंग सेक्टर से उठाया, ये है आपका आईसीआईसीआई बैंक।
यहाँ पे भी देख सकते हैं हम कहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं, ये देखिए 2022 है, यहाँ से हम स्टार्ट कर रहे हैं। यहाँ पे क्या था, ये येलो लाइन को ब्रेक करके ऊपर निकला और यहाँ पे देखिए प्राइस आपका यहाँ पे कहाँ पे ट्रेड कर रहा था, लगभग आपका ये 775 के लेवल पे ट्रेड कर रहा था। यहाँ से ऑल द वे आपका कहाँ तक गया है, 830 के लेवल तक गया, यानी अच्छा खासा अपसाइड मोमेंटम दिखाया। उसके बाद देखिए येलो लाइन के नीचे व्हाइट लाइन हमारा आ गया किस इस पॉइंट पे। उसके बाद आपका मार्केट गिरा है और ऑल द वे आपका कहाँ तक गिरा है, 680 के लेवल तक, यानी मार्केट गिरने वाला है। यहाँ पे क्या करना है, अगर हमने इन्वेस्टमेंट कर रखा तो क्या करेंगे, यहाँ पे हम अपना एग्जिट कर लेंगे, यानी इन्वेस्टमेंट से हम अपना हट जाएंगे। या नहीं तो अगर आप नहीं हटते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए सोचें, काफ़ी लंबे समय के लिए सोचें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, यहाँ पे आने दीजिए। और जैसे ही आपको नीचे प्राइस पे मिलता और आप और एडिशन कर सकते हैं, यानी यहाँ पे आपको कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, चाहे आप और एडिशन कर लो या नहीं तो यहाँ पे आप एग्जिट कर लो, यहाँ पे आप एंट्री कर लो, ठीक है, बात बराबर ही रहेगा। फिर देखिए जैसे ही इसको क्रॉस करके ऊपर निकला है, इसी पॉइंट पे ऊपर निकला है, तो यहाँ पे क्या कर लेंगे, हम अपना एंट्री पॉइंट बना लेंगे। उसके बाद ये ऑल द वे आपका 680 से वापस से आपका 775 के लेवल पे गया। और देखिए यहाँ पे नीचे गया, मतलब ये हाईएस्ट पॉइंट पे आपको इंडिकेशन दे देता है कि यहाँ से प्राइस आपका नीचे जाना है। और उसके बाद अभी ये निफ्टी से अंडर परफॉर्म कर रहा है, नीचे साइड की तरफ जा रहा और देखिए यहाँ से आपका ऑलमोस्ट 750 से ये आपका 680 के लेवल पे वापस आ गया। तो यहाँ पे अब हमें आईसीआईसीआई बैंक में इन्वेस्टमेंट कब करना है, अगर जो भी लोग आईसीआईसीआई बैंक में इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं वो कब करेंगे इन्वेस्टमेंट, जब ही आपका येलो लाइन को क्रॉस करके ऊपर साइड की तरफ निकलेगा तब यहाँ पे हम क्या करेंगे, तब यहाँ पे हम एंट्री लेंगे, चाहे वो एंट्री आपका ट्रेडिंग पर्पस के लिए हो या फिर इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए हो, एंट्री पॉइंट एक जरूरी है। अगर आप इन्वेस्टमेंट भी करते हैं और सही जगह पे एंट्री ले लेते हैं तो आपको 5 से 7% का ऐसे ही एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलता हुआ दिखेगा। तो इस तरीके से आप सही स्टॉक्स फाइंड कर सकते हैं जो कि आपको निफ्टी से बेहतरीन परफॉर्म करता हुआ दिखेगा। तो अब इसको हम Zerodha के काइट प्लेटफॉर्म पे कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी तो Upstox या फिर Angel Broking के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में कैसे ऐड कर सकते हैं, चलिए ये मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे हम Zerodha के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में आ गए और यहाँ पे आप कैसे वो इंडिकेटर का इस्तेमाल कर सकते हैं वो मैं आपको यहाँ पे बताने जा रहा हूँ। और ये सारा जो इंडिकेटर है वो Zerodha के काइट ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में अवेलेबल है। यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा सेम तरीके से आप Upstox और Angel Broking के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ भी आपको ये मिल जाएगा। तो अगर आपके ब्रोकरेज में ये सारा कुछ नहीं मिलता है तो आप Zerodha, Upstox या फिर Angel Broking तीनों में से जो भी आपको बेहतरीन लगता है वहाँ पर आप स्विच कर सकते हैं। आपके सहूलियत के लिए लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप तीनों में से जो भी सही लगता है वहाँ पर आप Demat account खोल सकते हैं, फिर आप ये इंडिकेटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले स्टडीज में जाना है, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे आपको आरएसआई ऐड करना है। देखिए यहाँ पे आपको, आपको आरएसआई दिख गया, इस पे आपको क्लिक कर देना। नीचे आपका व्हाइट लाइन जो है आरएसआई का ऐड हो गया, ठीक है। पहला इंडिकेटर हमने ऐड कर लिया। इसके बाद हमें एक और इंडिकेटर ऐड करना होगा। स्टडीज पे क्लिक करके आपको यहाँ पे मूविंग एवरेज ऐड करना होगा, ठीक है। दूसरा हम क्या ऐड करेंगे, दूसरा यहाँ पे हम मूविंग एवरेज ऐड करेंगे। चलिए यहाँ पे हम मूविंग एवरेज को ऐड करते हैं। यहाँ पे आपको मूविंग एवरेज दिखेगा, इस पे हम क्लिक कर देते हैं। अब मूविंग एवरेज में थोड़ा सा हमें चेंजेस करना है। अब पीरियड को हमें क्या करना है, यहाँ पे 50 से चेंज करके 52 करना है। ध्यान रखना पीरियड आपका 52 रहेगा। उसके बाद आपको और कुछ चेंज नहीं करना, आपको फील्ड दिख रहा होगा, फील्ड में क्लिक करना, क्लोज के जगह पे आपको नीचे आरएसआई दिख जाएगा, इस पे आपको क्लिक कर देना, ठीक है। अब यहाँ पे आपको रेड लाइन दिख गया, इसको आप कलर चेंज भी कर सकते हैं, इसको आप चाहो तो येलो कर सकते हो, जो कि मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इसका कलर आपका येलो कर दिया। उसके बाद एक और चीज करना, टाइप को सिंपल से आपको एक्सपोनेंशियल कर लेना, ठीक है। यही काम करना, पीरियड को 50 से लेके 52 करना है, ठीक है। फील्ड को आपको यहाँ पे क्लिक करना, नीचे आपको आरएसआई दिख जाएगा। तो सबसे पहले आपको आरएसआई ऐड करना पड़ेगा, तभी आपको आरएसआई दिखेगा, अदरवाइज नहीं दिखेगा, ठीक है। उसके बाद टाइप में एक्सपोनेंशियल, यही तीन चीज ऐड करना, period 52, field RSI, type exponential. उसके बाद नीचे आपको डन दिखेगा, डन पे क्लिक कर देना। उसके बाद ये आपका ऐड हो जाएगा। उसके बाद आप इसको जूम इन जूम आउट करके अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। और उसके बाद जब भी आपको व्हाइट लाइन येलो लाइन से ऊपर दिखे, इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि वो पार्टिकुलर STOCKS निफ्टी से आउट परफॉर्म कर रहा है। और जब भी आपका व्हाइट लाइन येलो लाइन से नीचे दिखे, मतलब ये है कि वो पार्टिकुलर STOCKS निफ्टी से अंडर परफॉर्म कर रहा है। तो यहाँ पे आपको और क्लियर चाहिए तो यहाँ पे आपको लाइन दिख रहा होगा, इसको आप पकड़ के ऊपर एक्सटेंड कर देंगे तो और आपको ये क्लियर दिख जाएगा। तो इस तरीके से आप चाहो तो आईसीआईसीआई बैंक या कोई भी STOCKS में आप ऐड कर सकते हो और वहाँ पे आपको आइडिया मिल जाएगा कि आपका जो निफ्टी है उससे ये आउट परफॉर्म कर रहा है या फिर अंडर परफॉर्म कर रहा है, मतलब निफ्टी से ये बेहतर परफॉर्म कर रहा है या फिर निफ्टी से कम बेहतर परफॉर्म कर रहा है। तो इस तरीके से आप बेहतरीन स्टॉक का सिलेक्शन कर सकते हैं जो कि आपको हमेशा बेहतरीन रिटर्न देता हुआ दिखेगा। आप हमेशा निफ्टी से ज़्यादा रिटर्न कमा सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं कि आपको ये क्रूशियल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस अच्छा लगा होगा, क्योंकि इस तरह का इन्फॉर्मेशन आपको बहुत कम जगह देखने को मिलेगा। जनरल इस तरह का इन्फॉर्मेशन लोग शेयर करना नहीं चाहते, इसका इस्तेमाल वो खुद करते हैं ताकि ये इन्फॉर्मेशन लोगों तक नहीं पहुंचे। मैं आपको वही सारा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा हूं जो कि आपको जनरली यूट्यूब पे नहीं मिलेगा। बहुत कम लोग इस तरह का इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे, लेकिन बहुत सारे लोग स्टॉक का सिलेक्शन इसके बेसिस पे करते हैं, चाहे वो ट्रेडिंग पर्पस के लिए हो या फिर इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए हो। तो बस एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, ताकि हमें इंकरेजमेंट मिलता रहेगा और हम इस तरह के और भी वीडियो आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर दबा दीजिए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।